हेलो एवरीवन, वैसे तो जो है ना मैंने ये आपसे डायरेक्ट बात कर ली थी फेस टू फेस, बट हुआ क्या ना इस वीडियो में आवाज़ मेरी बहुत ही कम आ रही थी, बहुत ही ज़्यादा कम, क्योंकि मैं बस सो के ही उठी थी और उसके बाद से जैसे मैंने वीडियो स्टार्ट किया तो गला खुल ही नहीं पा रहा था, तो मैंने सोचा कि चलो वॉइस ओवर में ही आपसे बात करती हूँ। वो एनर्जी डाउन सी में जब आवाज़ जाती है ना तो देखने वालों को, सुनने वालों को भी अच्छा नहीं लगता और मुझे खुद सुनने में अच्छा नहीं लग रहा था। तो बस यहाँ पे मैं आपको वही बता रही हूँ कि रात को तो जैसे तैसे आए थे, बस जो सूट आगे पड़ा था, जो लोअर आगे पड़ा था वही पहन के और मैं सो गई थी। मेकअप रिमूव करने का बिल्कुल टाइम नहीं था क्योंकि त्रिश को उस टाइम पे ना ये था कि मम्मा चाहिए थी। बहुत देर से त्रिश जो है परेशान था। वैसे तो उसने बिल्कुल परेशान नहीं किया, लेकिन बच्चा अंदर ही अंदर से शायद थक सा जाता है, कभी किसी की गोदी में, कभी किसी की गोदी में, कभी पैदल पैदल चल चल के। तो पूरा फंक्शन उसने भी खूब इंजॉय किया। और यहाँ पे मेरे देवर की बेटी आ गई है और वो त्रिश को उठाने की कोशिश में थी। उसको कहीं ना कहीं अंदाज़ा हो गया था कि त्रिश अंदर सो रहा है, लेकिन मैंने उसे बोल दिया था कि त्रिश जो है ना गया हुआ है। सब बच्चे और जो दीदी है ना वो गए हुए हैं चाचा जी के घर पे विदा होने के लिए। तो मैंने उसको ये बोला कि वो उनके साथ गया हुआ है, लेकिन इसको बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा था कि नहीं वो मुझे लग रहा है कि वो अंदर है। <laughs> लेकिन अब साक्षी ने भी मेरा साथ दिया, उसने भी बोला कि नहीं वो उनके साथ ही चला गया था, क्योंकि इसका पता है क्या है, ये ना इससे संभलता तो है नहीं, क्योंकि छोटी है ये भी, इतनी बड़ी कहाँ है। और ये ना ज़बरदस्ती उसको उठाती है, मतलब गोदी में यूँ टाइट पकड़ लेगी, भींच देगी बिल्कुल उसको संभालने के चक्कर में। मतलब इतना शौक़ है, इतना शौक़ है ना उसको गोदी में लेने का, बहुत ही ज़्यादा। और मुझे ये लग रहा था कि वो आठ नौ बजे तक कभी सोता है नहीं त्रिश, आठ बजे के लगभग का टाइम हो गया है अभी। तो मैं सोचा कि वो थका हुआ है इसीलिए ज़्यादा सो रहा है, और अगर अभी इसने उठाया ना उसको अंदर जाके <laughs> तो वो परेशान बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो मतलब कई बार ना बिना वजह की भी ऐसी झूठ बोलनी पड़ जाती है, है ना। मतलब अभी कोई मतलब नहीं था इस बात पे झूठ बोलने का कि त्रिश अंदर नहीं है, लेकिन फिर भी बोलना पड़ा। तो अभी ना उसे विश्वास तो हो गया था और मुझे कह रही है ताई आप वीडियो बना रहे हो, थोड़ी सी मेरी भी बना लो, मैं भी है ना कभी कभी मम्मा के साथ आपकी वीडियो देखती हूँ, तो मम्मी के साथ मैं भी खुद को देखूँगी, आप मेरी भी वीडियो बना लो।
अभी ना भव्या आ गई थी ये वीडियो बनाते बनाते, और भव्या को ये नहीं बता रखा कि त्रिश अंदर सोया हुआ है, क्योंकि ये उसको बिल्कुल नहीं जीने देती है। ऐसे गोदी में यूं चिपका लेगी, वो बिछा रहेगा, वो परेशान होता रहेगा, लेकिन ये बिल्कुल नहीं मानती। मैंने ये कह दिया कि त्रिश भी जो है ना उनके साथ ही गया हुआ है, सारे जने गए हुए हैं चाचा जी के घर पे जिनके यहाँ प्रोग्राम था ना, तो दीदी अपने विदा वुदा <laughs> लेने गई है, वही बताने गई है कि भाई मैं जाऊंगी आज, तो उनको जो भी लेना देना होगा ना वो हो जाएगा। और सारे बच्चे फिर उनके पीछे पीछे हो लिए। अब एकदम से रूम में जा रही थी, तब मैंने बोला रुक जा रुक जा, तेरे ताऊ जी सो रहे अंदर, तेरे ताऊ गुस्सा हो जाएंगे। ये भी छोटी ही है अभी, इसके बस क्या ना गोदी लेना नहीं है, छोटा था जब तो ले लिया करती बीच बाच के जबरदस्ती, अब ना वो सोचता है मैं उतर जाऊं इसकी गोदी में से। कल मैंने वाटिका में देखा दो तीन बार यूं फिसल गया वो नीचे <laughs> लेकिन वो इतनी छोटी मोटी चोट वोट की परवाह नहीं करता गिरने पड़ने की, तो वो मस्त है।
इसलिए मैंने सोचा कि अब नींद में डिस्टर्ब करेगी तो इसको यही बोल दो। और मैं कह रही हूँ कि मैंने दाल चावल बनने के लिए रख दिए और मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि गैस बंद है? है ना? गैस लग नहीं रहा है, हो ही गई है, मुझे लग रहा है। दोनों ही हो गई है भाई, गैस चूल्हा खत्म हो गया। आ गए आ गए भाई।
बाकी सब है ना बाद में आएँगे जितने भी गए हुए थे। चेतना पहले आ गई थी स्कूटी पे छोड़ के गए थे उसको, क्योंकि सामान काफ़ी ज़्यादा हो गया था ना, वेट था उसमें, मिठाई विठाई भी आ गई थी हमारी भी, सबकी दे दी थी। तो ये सब मिला है दीदी को। मैंने चेतना को वही आते ही बोला कि चेतना पहले तू मेरे को ही दिखा दे, फिर मैं बिज़ी हो जाऊँगी, नहाने धोने जाऊँगी और घर के काम भी बहुत सारे हैं <laughs> क्योंकि लेट भी उठी हूँ। तो एक ये सूट था ग्रीन कलर का, पैंट शर्ट था एक, और एक ये साड़ी, ये भी हैवी में थी, अच्छी थी साड़ी, चारों तरफ ना इसके मोतियों वाला बॉर्डर था। और एक ये डेली यूज़ की प्रिंटेड साड़ी थी। दो साड़ी, एक सूट, तीन, एक ये पैंट शर्ट और एक अलग से है पैंट शर्ट या सफारी सूट का कपड़ा, ये दिए हैं चाची ने दीदी को। मैंने एक साइड में दाल, एक साइड में चावल बनने के लिए रखे ही थे, क्योंकि मम्मी मेरे को बोल के गई थी, पीछे गई हुई हैं कि है ना दाल चढ़ा ले तू, खाने की तैयारी कर ले दिन के की, नाश्ते वाश्ते की कुछ मत कर। तो जब मैं दाल चढ़ा दिया, चावल चढ़ा दिया, और जैसे ही पीछे नज़र पड़ी तो सिलेंडर ख़त्म, थोड़ा सा भी पानी नहीं उबला। तो अब जो है ना यहाँ पे सिलेंडर लगा रही हूँ, और साथ साथ मैंने सोचा निश्चय के पापा के नंबर से ना सिलेंडर बुक होता है, तो साथ साथ बुक भी करवा दूँगी, उनको याद दिला दूँगी, मतलब क्योंकि बाद में मेरे दिमाग से निकल जाता है ना, तो फिर आ, मेरे को टेंशन सी रहती है कि कहीं मैं बिल्कुल ही ना भूल जाऊँ और सिलेंडर बिल्कुल ख़त्म होने पे आए, तब तक मुझे यही रहे दिमाग में कि आ गया था, मैं भूल ना जाऊँ मतलब कि। और आज मेरी ड्रेसिंग सेंस देखो, मतलब भाई बिल्कुल भी <laughs> ध्यान मत देना, वैसे कहने के बाद तो सबने ही ध्यान दे लिया होगा। जो मुझे सामने दिखा था ना, बस रात को मैं वही पहन के सो गई थी।
ये देखो इस साइड में तो मैंने ये दाल चावल बनने के लिए रख दिए, चावल तो अब मैंने बंद कर दिए हैं, दाल तो मैं बनाऊंगी बनाऊंगी क्योंकि जिनको सब्जी नहीं खानी होगी ना वो खा लेंगे। और अब आंखें भी साफ करके आऊंगी कैसी हो रही है काली काली सी। और ये जो जो गए हुए थे वो ले आए हैं सब्जियां, चावल जो रात की बची हुई है ना, छोले की सब्जी, पनीर वनीर की सब्जी, वो ले आए। अब मेरे को ये लग रहा है इतनी सारी दाल और चावल मैंने क्यों भिगोए <laughs> क्योंकि चावल तो बिल्कुल भी नहीं बनाने पड़ेंगे, बहुत सारे चावल और सब्जी वब्जी ले आए हैं।
तो यहाँ पे मैं ना पैक करने के लिए पराठे बना रही थी, क्योंकि मम्मी ने बोला था कि पराठे हैं ना इनके पैक कर दियो, क्योंकि जाते ही खाना खा लेंगे, जाते ही एकदम से बनाना नहीं पड़ेगा इनको, क्योंकि मतलब बच्चों का ये होता है कि घर में घुसते ही हो जाता है कि कितनी देर में खाना बनेगा, कितनी देर में खाना बनेगा, भूख सी लगी जाती है। और बस पराठे तो पैक कर ही रही हूँ साथ साथ में, मोस्टली सारे बन ही चुके हैं आप देख रहे हो। और बीच बीच में सब्जियाँ भी गर्म कर रही हूँ, दाल जिसको चाहिए उसके लिए दाल गर्म कर रही हूँ, क्योंकि अभी जो है ना खाना खा के जाएंगे, तो खाना खाने के बाद ना सबने तो नहीं खाया था, किसी ने खाया किसी ने नहीं खाया, निश्चय भी लगा हुआ है, निश्चय भी खाना खाने लग रहा है। लेकिन निश्चय का ये है कि जब चावल हो ना तो फिर वो रोटी राटी की तरफ जाता ही नहीं है, फिर उसे चावल ही चाहिए। और उसे दिख गए शादी वाले चावल, मतलब कि रात की पार्टी वाले चावल, तो बस उसे तो सिर्फ यही खाने थे। और साक्षी अभी बस मेरे से यही पूछने आई थी कितना कितनी देर और लगेगी पराठे बनने में, उनके लिए जो पैक कर रही हूँ।
बस हो ही गए हैं पराठे पैक, क्योंकि उन्हें अभी के अभी निकलना है। वो निकल गए थे करीब बारह बजे के आसपास, क्योंकि ना थोड़ा लंबा पड़ जाता है रास्ता। जब गाड़ी से आते हैं तो शॉर्टकट से आ जाते हैं, एक घंटे सवा घंटे का रास्ता होता है। लेकिन आज वो पहली बार ना बस से आए हैं, तो बस में तीन चार शायद चार के करीब शायद बस जो है ना चेंज करनी पड़ती है, तो काफ़ी टाइम लग जाता है। रास्ता उतनी दूरी का नहीं है, लेकिन चेंज के चक्कर में है ना वेट भी तो करना पड़ता है ना, बहुत टाइम लग जाता है। तो दाल काफ़ी सारी बनी हुई थी, तो दाल भी मैंने सोचा कि चलो पैक ही कर देती हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ भी अब जो सब्जियाँ आ गई है ना वही खाई जाएंगी। दाल तो कोई ही खाएगा, शायद मम्मी ही खाएगी दाल तो, बाकी वो वाली सब्जियाँ तो हम सब खा लेंगे, इसलिए दाल फिर रखी रहेगी कल तक। और इनको वो वाली सब्जियाँ दे नहीं सकती थी क्योंकि रास्ते में ख़राब हो जाती, गर्मी का टाइम है ना, इसलिए गर्मी में ख़राब हो जाती हैं इतने लंबे रास्ते में। तो दाल पैक कर दी है और पराठे पैक कर दिए हैं, और अभी आरती के लिए लगा रही हूँ दाल चावल। उसने बोला चावलों के ऊपर ही डाल दो मामी। और आरती ने भी है ना अपना चैनल बना रखा है, और नाम बड़ा अजीब सा यार चैनल का, मैं तो नाम ही भूल गई चैनल का क्या है। <laughs> सोच रही थी कि आपको बता दूंगी, और देखो बात करते करते चैनल का नाम ही भूल गई हूँ। दाल ना थोड़ी गर्म है और गर्म चीज़ ना ख़राब जल्दी हो जाती है, तो मैंने सोचा कि इसकी भाप निकलने देती हूँ जब तक मैं नहा आती हूँ, जाली ढक के छोड़ दूँगी इसको, और अब जब ठंडी हो जाएगी ना तब ढक्कन लगाऊंगी।
कौन सा बैग उतारूं? जो बैग मेरे कंधे पर लटक रहा है, लटके रहेंगे।
आओ।
बाय टीशू।
लानीशु मेरे को दे।
टीशू बाय। अरे पढ़ लिया करो अच्छा, वरना टॉप करेंगे अब की बार पेपर पढ़ के आऊंगे।
तू टॉप।
चेतना माम नानी बुला दी जा।
के करवा ले भी और बोल दे एक बार, के करवान खातर। पिछली बार कौन <laughs> पिछली बार मेरा ना कौन सी कहा थी पुछ करवा ले।
काटने के लिए।
चलो चलो बाय तीशु, तीशु, तीशु बाय। ये रोण का है, इन्हें बेरा है रोण का। सबके दो दो होने चाहिए। अच्छा हाँ। चेतना तो मैडम है कती।
मेरी गलती रही है, सबने उठा दिया।
लानीशु मेरे को दे दे।
मैं आपको पता है कि मैं बस से जाती रहती हूँ। अगर मुझे कभी मतलब कपड़ा लेने के लिए अकेले जाना होता है यहाँ से, क्योंकि आगे तो मैं मम्मी के साथ भी चली जाती हूँ या मेरी किसी फ्रेंड के साथ भी चली जाती हूँ जब निश्चय के पापा को टाइम नहीं होता, तो मतलब मुझे इस रूट की बस वस का थोड़ा ज़्यादा पता है। इधर ही मेरा मायका भी है, तो वहाँ भी जैसे मैं पहले चली जाती थी त्रिश के होने से पहले अकेली, तो वहाँ भी बस से ही जाती थी। तो इस चक्कर में ना फिर मम्मी बोली कि इनको इस रूट का ज़्यादा पता नहीं है क्योंकि ये तो बस में आए ही पहली बार है, तो जाते टाइम ना तो इनको बॉर्डर तक छोड़ या। तो मैं, साक्षी और निश्चय हम तीनों आए हैं सबको छोड़ने के लिए।
बुस्सा टाले पीछे वाले आ दे दियो थोड़ा सा साक्षी, रोकेगा ब्रेक कर पे आ जाओ, आगे ना आ जाओ।
अरे वहाँ रोकी है वहाँ रोकी है। कदे यहाँ स्टैंड बना दे कदे वहाँ बना दे इनका बेरा ही ना पड़ता। साक्षी निश्चय शुभम। चेतना से दे भाई कुछ।
अरे पढ़ लो फटाफट सीट ले लो सीट का
आरती दो दो करके शिफ्ट हो जाना जहाँ सीट मिले जिसने।
जल्दी
बाय आरती बाय चेतना। बाय।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो झज्जर वाली बस में जो है मैंने उनको बिठा दिया है बॉर्डर से और अब झज्जर से आगे जो है ना सीधा बस स्टैंड पे ही उतरेंगे तो वहाँ खुद बता करके फर्रुखनगर वाली में बैठ जाएँगे और फिर फर्रुखनगर वाली से बैठेंगे हेली मंडी वाली में। तो ऐसे तीन चार करके उनको चेंज करनी पड़ेगी। तो पता है क्या होता है, ये प्राइवेट बसेज़ हो, इनका है ना मतलब ये होता है कि भरने के बाद चलेंगी या फिर टाइम पे चलती है, मुझे नहीं पता। तो फिर टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है ऐसे वेट करते करते।
आज ना दिन में सो गए थे दीदी को छोड़ के आने के बाद और फिर मैं मतलब फटाफट से जाती जाती सी नहाई थी, दो डिब्बे पानी डाले <laughs> और कल वाला मेकअप देखो अभी तक भी प्रॉपर लगा ही हुआ है ना? तो मैं सोचा कि चलो अब मेकअप वेकअप करने का कुछ टाइम नहीं है। और ये वाली बिंदी इतनी अच्छी होती है ना, जो ये बड़े साइज़ वाली शिल्पा की बिंदी आती है, ये कई कई दिन भी टिक जाती हैं। तो अब टाइम हो गया, अब हम सो के उठे पाँच बजे के करीब और हम सो गए थे दो बजे के बाद निश्चय के पापा के आने के बाद। और बस अब चाय वाय बनाई है और उसके बाद ना निश्चय के पापा के साथ मुझे जाना है एक बार, जो हमारा मोहल्ला है ना अंदर, वहाँ पे जाना है, क्योंकि वहाँ पे भी हमारे घर कुनबे में मतलब शादी है। तो कल था उनका दान का बुलावा और कल हम बिज़ी बहुत ज़्यादा थे तो कल हम नहीं देखने जा पाए। तो आज जो भाई दान की उधार है वो तो देख के ही आनी पड़ेगी ना। तो बस मैं सूट साड़ी कुछ निकाल लूँ, फिर जाती हूँ। आप नहीं जाओगे त्रिश? हटना। ले लो अपना पॉकेट ले चलो हटो। पैंट शर्ट निकाल लिया है और साड़ी बताना कैसी लगी? मुझे तो भाई अपने हिसाब से अच्छी लग रही है तो मैंने यही निकाल ली है। फिरोजी कलर की है। है ना? ठीक है साड़ी। तो ये दे आते हैं अब, वरना फिर दिमाग से निकल गया तो <laughs> गड़बड़ हो जाएगी और दिमाग दिमाग से नहीं, फिर हमारे हाथ से लेके जाने वाले निकल जाएँगे और मोहल्ला हमारा बहुत दूर पड़ता है, फिर बड़ी दिक्कत होती है पैदल जाने में अकेले।
पता है अपने गाँव में जो होते हैं ना मतलब उनमें ऐसे ही नॉर्मल सा हल्दी वल्दी का फ़ंक्शन हो जाता है, जैसे कि लेडीज़ ने गीत गा लिया, डांस कर लिया। तो बस यहाँ पे इन इन्हें ना अपना चुन्नी वुन्नी से सेटअप कर रखा था, लाइटिंग लगा रखी थी पीछे फ़ोटोग्राफी करने के लिए। तो मैंने सोचा चलो थोड़ी सी वीडियो क्लिप मैं भी निकालती हूँ। तो ये है ब्राइड जिनकी शादी है, फेस और फेस मैंने इसलिए हाइड कर दिया है, पता नहीं कोई कंफर्टेबल हो या नहीं हो, इसलिए मैंने सोचा कि इमोजी लगा देती हूँ। किसी के कंफर्ट से बाहर कोई भी चीज़ हमें नहीं करनी चाहिए, है ना।
आ रही हूँ।
तो देख लो मतलब मेरे घर के तो सारे हैं ही हैं और बच्चा तो आपको पता है छोटा है, बेशक परेशान करने वाला बच्चा ना हो लेकिन फिर भी काम बहुत सारे हो जाते हैं उसके भी। और ऊपर से अपना सूटों का संभालना, और अब मैं शॉप पे भी जाने लगी हूँ। और ये जो एक्स्ट्रा वाले काम होते हैं, देखो पहले सुबह उनको छोड़ के आई दिन में, फिर अब शाम का यहाँ का चक्कर हो गया। डेली के मेरे एक दो एक दो चक्कर इस तरीके के रोज़ के कोई ना कोई काम के हो ही जाते हैं, कभी पोस्ट ऑफिस का, कभी कहीं का, कभी कहीं का, पार्सल से रिलेटेड कोई इशू है तो वहाँ का, मतलब बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। लेकिन लेकिन फिर मैं ये भी सोचती हूँ कि चलो इसी में ही भलाई है, वरना तो आस पड़ोस वालों की तरह ऐसे ही इधर की उधर करने में ही, ऊपर की नीचे, नीचे की ऊपर, आजू की बाजू, बाजू की आगे, मतलब इस तरीके के करने में ही मतलब ज़िंदगी निकल जाती है, है ना। तो उन चीज़ों से बहुत दूर रहती हूँ। चलो आज के इस वीडियो को यहीं एंड करती हूँ, अब कल मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में।